नमस्कार, विश्व योग दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। योग को आमतौर पर फिटनेस या स्वास्थ्य के लिए की जाने वाली चिकित्सा, व्यायाम प्रणाली या फिर एक्सरसाइज के तौर पर जाना जाता है। लेकिन स्वास्थ्य चाहे मानसिक हो या शारीरिक, ये तो मात्र एक परिणाम है। योग से होने वाले अनेकों अनेक लाभों में से केवल एक। तो क्या है आखिर योग? फैक्ट का फंडा में मैं हूं अनिल कौशिक और आज हम बात करेंगे योग के इतिहास के बारे में। योग शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है जुड़ना या जोड़ना। मैथ में यानी कि गणित में भी आपने पढ़ा होगा संख्या योग यानी कि नंबर एडिशन। माना जाता है कि योग का अभ्यास सभ्यता की शुरुआत के साथ ही शुरू हो गया था, धर्मों और विश्वास प्रणालियों के शुरुआत से भी बहुत पहले। यौगिक विद्या में भगवान शिव को पहले योगी यानी आदि योगी और पहले गुरु यानी आदि गुरु के रूप में देखा जाता है। कई हजार वर्ष पहले हिमालय में कांति सरोवर झील के तट पर आदि योगी ने यह ज्ञान सप्तऋषियों को दिया। सप्तऋषियों ने फिर इस महान ज्ञान को दुनिया के कोने-कोने में फैलाया। हमें रामायण, महाभारत एवं गीता में भी योग की विस्तृत व्याख्या मिलती है, जिसमें ज्ञान योग, भक्ति योग और कर्म योग की अवधारणा को विस्तृत रूप में प्रस्तुत किया गया है। ये तीन प्रकार के योग आज भी मानव ज्ञान का सर्वोच्च उदाहरण है। आज भी लोग गीता में बताए गए तरीकों का पालन करके शांति प्राप्त करते हैं। योग ने चार विस्तृत वर्गीकरणों को जन्म दिया, जिसमें कर्म, भक्ति, ज्ञान और क्रिया शामिल हैं। कर्म योग में हम शरीर का उपयोग करते हैं, भक्ति योग में हम भावनाओं का उपयोग करते हैं, ज्ञान योग में हम मन और बुद्धि का उपयोग करते हैं और क्रिया योग में हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं। हमारे द्वारा अभ्यास की जाने वाली योग की प्रत्येक प्रणाली इन्हीं में से एक या अधिक के अंतर्गत आती है। प्रत्येक व्यक्ति इन चार कारकों का एक अनूठा संयोजन है। योग के सभी प्राचीन जानकारों ने जोर दिया है कि योग को गुरु के मार्गदर्शन में करना अनिवार्य है। कारण यह है कि योग के सभी चार मूलभूत मार्गों का उपयुक्त संयोजन केवल एक गुरु ही मिला सकता है। महर्षि पतंजलि ने वेद पुराणों और ग्रंथों में बिखरी हुई योग की संपूर्ण विद्या को चार अध्यायों में समेट दिया और नाम दिया योग सूत्र। ये चार अध्याय या पाद हैं समाधि पाद, साधन पाद, विभूति पाद और कैवल्य पाद। प्रथम पाद का मुख्य विषय है चित्त की विभिन्न वृत्तियों के नियमन से समाधि द्वारा आत्म साक्षात्कार करना। द्वितीय पाद में पांच बहिरंग साधन जैसे यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार का विवरण दिया है। तृतीय पाद में तीन अंतरंग धारणा, ध्यान और समाधि का विवरण है। इसमें योगाभ्यास के दौरान होने वाली सिद्धियों का भी उल्लेख मिलता है। चतुर्थ कैवल्य पाद में मुक्ति की उस सर्वोच्च अवस्था का वर्णन है जिसमें साधक अपनी योग साधना से मूल स्रोत से एकाकार होकर उसे सिद्ध कर लेता है। तो इस प्रकार से चित्तवृत्तियों के विरोध के लिए महर्षि पतंजलि ने द्वितीय और तृतीय पाद के अंदर जिन आठ अष्टांग योग साधनों का उपदेश दिया है उनके नाम हैं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। इन आठ अंगों के अपने अपने उपअंग भी हैं। आजकल तीन ही अंग प्रचलित हैं, आसन, प्राणायाम और ध्यान। आसन को योगा पोजेज, प्राणायाम को ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज और ध्यान को मेडिटेशन के नाम से आप लोग जानते हैं। दसवीं सदी के गुरु गोरखनाथ के शिष्य परंपरा के एक शिष्य स्वात्माराम ने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम था hathyog pradipika. योग सूत्र के बाद सबसे ज्यादा प्रचलित यही ग्रंथ है। अन्य दो और ग्रंथ हैं जिनका नाम है घेरंड संहिता और शिव संहिता। hathyog pradipika के भी चार अध्याय हैं जिसमें आसन, प्राणायाम, चक्र, कुंडलिनी बंध क्रिया, शक्ति नाड़ी और मुद्रा का विवरण मिलता है। इसके अध्यायों को उपदेश कहा जाता है, जैसे प्रथमोपदेश इत्यादि। इस ग्रंथ की प्राप्त सबसे प्राचीन पांडुलिपि पंद्रहवीं शताब्दी की है। भगवान शंकर के बाद वैदिक ऋषि मुनियों से ही योग का प्रारंभ माना जाता है। भगवान श्री कृष्ण ने भी इसका विस्तार किया। फिर पतंजलि महर्षि ने इसको एक सुव्यवस्थित रूप दिया। जिस प्रकार भगवान श्री राम के चिन्ह इस भारतीय उपमहाद्वीप पर जगह-जगह बिखरे हुए हैं, उसी प्रकार योगियों, ऋषियों और मुनियों के चिन्हों को भी जंगलों, पहाड़ों, गुफाओं और कंदराओं में देखा जा सकता है। बस जरूरत है तो भारत के उस स्वर्णिम इतिहास को ढूंढ निकालने की जिस पर हम गर्व करते हैं। योगम शरणम गच्छामि, योग करें, औरों को करवाएं। धन्यवाद।